अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel Shab in kitchen. आज की जो हमारी रेसिपी है वो है Paneer Handi. गर्मियों में पनीर खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि न्यू वीडियोस की अपडेट आपको ऑन टाइम मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएँगे हांडी मसाला। तो यहाँ पर मेरे लिए है दो टमाटोज़ और टमाटो थोड़े रेड होना चाहिए। पीछे से मैंने इसे गैशेज़ लगा लिए ताकि हमारे जो टमाटोज़ है वो थोड़े से सॉफ्ट और टेंडर हो जाए। उसके बाद टमाटो डालने के बाद मैंने यहाँ पर लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज। इसको हमने चार हिस्सों में डिवाइड करना है क्योंकि हमने सब चीज़ों को बॉईल करना है। तो ये चार हिस्सों में हो गया। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर काजू। दो टेबल स्पून मैंने काजू लिया है, वो डाल देंगे। पनीर इसमें काजू डाला जाता है। चार से पाँच टुकड़े लहसुन के लिए है मैंने और एक इंच का मैंने टुकड़ा लिया है अदरक का, इसे पील कर लिया था। लाल मिर्ची पाउडर है वन टीस्पून, धनिया है वन टीस्पून, हल्दी है हाफ़ टी स्पून और इसके बाद हम लेंगे यहाँ पर मैंने लिया है टिक्का मसाला। आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, वन टेबल स्पून है। अब इसके अंदर एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे और इसे बॉईल करेंगे। और बॉईल हमने इतना करना है कि जब तक हमारे टमाटो और प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाते। अगर आपके पास जिंजर गार्लिक नहीं है, होल नहीं है तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। बस इसका वेट करते हैं जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता, एक पाँच से दस मिनट में ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा। तो यहाँ पर इसे चेक कर लेते हैं, सेवन मिनट्स हो चुके हैं। हमारे जो टमाटोज़ है वो अच्छे खासे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे ग्राइंड करेंगे, इसका तो एक फ़ाइन पेस्ट इसका बन जाएगा। तो यहाँ पर ये हो गया है ठंडा। अब हम इसे जूसर में डाल दें या फिर हमने जिस तरह से आपने कन्वीनियंट है आप उस तरह से इसे ग्राइंड कर ले। बस सिर्फ ये एक स्मूथ सा बैटर इसका बनना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आपने थोड़ा अगर पानी ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं पानी ऐड नहीं करूँगी इसके अंदर। अब इसे हमने स्ट्रेन करना है क्योंकि टमाटो है, काजू है और प्याज है, इसको सारे को हमने एक स्मूथ सी ग्रेवी बनानी है, इसलिए छानना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह से प्यूरी वगैरह हम बनाते हैं उसी तरह का है ये। तो यहाँ पर जो रफेजेस है वो हम फेंक दें या फिर आप चटनी में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमारा स्मूथ सा जो ग्रेवी है, हांडी ग्रेवी, वो बन के रेडी हो गई है। अब इसके अंदर हमने सॉल्ट ऐड नहीं किया तो सॉल्ट ऐड करेंगे। वन एंड हाफ टी स्पून मैंने सॉल्ट ऐड किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये हमारा हांडी मसाला बिल्कुल रेडी है। अब इसके प्रिपरेशन पे आते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने वन टेबल स्पून बटर, उसमें हांडी मसाला हम पूरा डाल देंगे क्योंकि मेरे पास सिर्फ 200 ग्राम पनीर है तो ये पूरा मैं डालूंगी। तो यहाँ पर अगर आपने सेव करना है या पानी ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ी सी थिक ग्रेवी ही चाहिए।
उसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे Paneer. यहाँ पर ये मार्केट का Paneer मैंने पैकेट का लिया है, ये 200 ग्राम मैंने पूरा डाल दिया। उसके साथ हम ये बटन चिलीज़ डाल देंगे। आप स्लिट की भी ग्रीन चिलीज़ जो नॉर्मल आती है वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पर क्रीम ले लेंगे वन टेबल स्पून। आप घर की क्रीम भी डाल सकते हैं, मलाई भी डाल सकते हैं, उससे तो और ज़बरदस्त टेस्ट आएगा और एक जो है तरी भी आ जाएगी इसके ऊपर। हाफ़ टी स्पून हम ले लेंगे लेमन जूस, तो हाफ लेमन जूस था मेरे पास, मैंने वो डाल दिया। उसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे हाफ टी स्पून जितनी, और इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। और अगर बटर आप डालना चाहते हैं तो आप बटर भी डाल सकते हैं। मैं थोड़ा, क्योंकि तेल यूज़ नहीं कर रहे हम, तो मैं थोड़ा सा बटर भी डाल दिया ऊपर से। अब ये हांडी जो हमारी कुक होने के लिए बिल्कुल तैयार है, बट उससे पहले आटे से सील करना है। तो यहाँ पर एक पेड़े का मैंने आटा लिया है, उससे हम रोल कर लेंगे और रोल हमने थोड़ा लंबाई में करना है ताकि हम ये पूरी हांडी पे कवर कर सकें। तो अगर आप हांडी के हांडी आपके पास नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल पैन भी के अंदर भी कुक कर सकते हैं इसी प्रोसेस के हिसाब से। तो इसे अच्छे से हम पैक कर लेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर लिड रखेंगे और लिड भी हमने रखने के बाद इसे टाइटली पैक करना है। तो पैक होने के बाद ये चीज़ है स्टीम में ही कुक होगी तो भी टेस्ट आएगा। और बहुत सी जगह पर तो ये सिगड़ी पे पकाया जाता है, चारकोल पे, तो उसका भी टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है। तो हमारे पास तो वो फैसिलिटी है नहीं, इसलिए हम इसे लो फ्लेम पे ही कुक करेंगे। तो ये हम कुक करने के लिए रख देते हैं, फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे और 10 मिनट के लिए हमने सिर्फ इसे कुक करना है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो मसाला है वो कुक है, सिर्फ Paneer को हमने कुक करना है। तो 10 मिनट से ज़्यादा हम इसे कुक नहीं करेंगे। यहाँ पर 10 मिनट्स हो चुके हैं, हमारा जो हांडी Paneer है वो बिल्कुल रेडी है। जो आटे का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है। फ्लेम बंद कर दिया मैंने। अब नाइफ़ की हेल्प से हम आटे को जो है वो कट कर लेंगे, क्योंकि ये भी अच्छा खासा हीट से कुक हो चुका है आटा। बस इसे हमने बहुत अच्छे और संभाल कर हम इसे निकाल देंगे। तो ये कलर बहुत अच्छा आया है, बटर बहुत अच्छे से फ्लोट हो चुका है, हमारी ग्रेवी कुक हो चुकी है। बस इसे हम हीट पर से हटा लेंगे ताकि ये और कुक ना हो जाए। आटे की सील को मैं निकाल लूँगी कि मैं चाहती हूँ कि हांडी के साथ ही इसे टेबल पे सर्व करूँ तो देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो ये आटे की जो सील है मैं हटा लूँगी। उसके बाद थोड़ा सा क्रीम मैं ड्रिजल करूँगी और थोड़ा सा हरा धनिया। तो हमारी जो हांडी है वो बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। तो ये मैंने यहाँ पर कुछ सैलड बनाए हैं और उसके साथ हमारे जो कल बने हुए थे गुलाब जामुन और बटर नान खाने के वक्त बनेंगे। तो ये हमारा लंच बिल्कुल रेडी है। तो आप सबकी कमी है तो उम्मीद करती हूँ कि हांडी Paneer की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Take a very good care of yourself and your family. Stay tuned to my channel. फिर मुलाकात होगी नई वीडियोस में नई रेसिपीज़ के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।